नवश्कार मैं इंजिनियर प्यूश पांडे स्वागत करता हूँ अपने आज के हिंदी वीडियो में जिसका शीर्षक है पिक्चर प्रेजेंटेशन देवी सजनों जैसा की नाम से ही पता चलता है पिक्चर प्रेजेंटेशन एक एक एक्टिविटी है जिसके अंदर हम एक पिक्चर को प्रेजेंट करते हैं corporate sector में या किसी भी work atmosphere में कई बार हमें presentations देनी होती है और अपनी बात को presentations के माध्यम से समझाना होता है presentation का mood structure क्या होता है हम सभी जानते है presentations के दौरान कई बार हमें graphical form में भी किसी चीज़ को present करना पड़ता है किसी picture की form में हमें किसी चीज़ को present करना पड़ता है माध्यम से समझाते हैं तो वो चीज उस व्यक्ति को बहतर वे में समझ में आती है पिक्चर्स और ग्राफिक्स का हमारे उपर बहुत बड़ा योगदान होता है अगर हम प्रॉपर्ली किसी पिक्चर को एक्स्पें कर सकते हैं अपने सीनियर एक्जिकेटिव को अपने ओफिशल एक्मस्पेर में तो शायद हमारी बात उस पिक्चर के माध्यम से हमारे एक्सकेटिव को हमारे सीनियर को हमारे असूसियेट्स को बहतर वे में समझ में आ जाए बजाए इसके कि हम बिना पिक्चर दिखाए सिर्फ शब्दों में बात करें मैं यह नहीं कहता कि शब्दों में बात करने से understanding clear नहीं होती लेकिन शब्दों में बात करने के साथ साथ यदि आप कही हुई बात से related कोई picture दिखा देते हैं तो शायद आपकी बात और बहतर वे में clear हो जाती है क्योंकि audience को उसका एक live demonstration मिल जाता है इसलिए picture presentation एक बहुत ही crucial activity है जिसे हमें समझना चाहिए picture presentation का मूँ सुरूप यह होता है कि आप जो भी picture देख रहे हैं उसे आप as it is explain करें उस picture में आपको जो भी नजर आ रहा है जो भी दिखाई दे रहा है बिलकुल वही चीज explain करें क्योंकि picture presentation का basic point यह होता है कि दी हुई picture को explain करना अब दी हुई picture को explain करते वग यह भी ध्यान देना है कि हमें उस explanation में एक flavor डालना होता है वो flavor क्या है कि अगर हम अपनी explanation को straight forward way में without feeling कह देंगे तो शायद audience की उपर उत्रा impact नहीं आएगा लेकिर उसी picture को अगर हम feeling के साथ बताएंगे emotion के साथ बताएंगे तो हमारी picture presentation audience को ज़्यादा प्रभावित कर पाएगी इसलिए इन दोनों बातों में differentiate करना भी बहुत जरूरी है और दोनों को मिलाना भी बहुत जरूरी differentiate इसमें में करिए कि picture के अंदर जो भी दिया गया है as it is वही explain कीजिए picture में दी गई बात से हट के कुछ unnecessary explain ना कर picture में दी गई चीज़ को लेकर कुछ extra unnecessary explain ना करें जो picture में दिया गया है वही explain करें पहली बात यह दूसरी बात यह कि आप अपने voice modulation के माधियम से अपने articulation के माधियम से उस picture को present करते वक उसके अंदर और sweet elements डाल सकते हैं आप इस way में बात कर सकते हैं कि वो picture बहुत ज़्यादा effective लगए main bodha यह होता है कि picture presentation के माधियम से हमें audience के mind को capture करना है audience को impress करना है ताकि हमारी picture presentation उनको बिल्कुल realistic लगए मैं आपको एक example के माधियम से करके बताता है यह एक picture मेरे सामने है जो मैं आपको शू कर रहा हूँ इसे आप ध्यान से देखिए भगवान शिव की यह picture है अब इस picture को हम किस तरह से explain करेंगे फिलाल हमारे सामने क्याल रखा हुआ है यह एक पुस्तक है उस पुस्तक के ऊपर यह picture बनी हुई है और इस पुस्तक के ऊपर कुछ लिखा भी हुआ है अब इस picture को हम कैसे present करेंगे वो देखे जईने ज enorme कि अपुस्तक पुस्तक ट्या collagen यह वी ग्या ट्रिए सब्यो अखेंगा वार्ड मैंகरों इस करेंगे यह वर्ड शिवार लोड शिवा अप्री एस विवा कृ आ लोर्ड शिवा इस rust अओन इस रू लिख ए्यृवार इआस्थ सब्सक्र रोर लोड शिवाल Snakes have covered the body of Lord Shiva. Snakes have covered the body of Lord Shiva. As you can see, the Hali Ganga water is falling on the head of Lord Shiva in this picture. In the background, there is a snow-covered white mountain and also in the background, there is a green mountain full of green trees. If you go down and see the bottom of this book, something is mentioned in written form. What is this? It is Gita Press Gorakhpur. Now, this inscription is indicating that this book has been published by Gita Press Gorakhpur. This is the symbol of Gita Press Gorakhpur, which is a publishing firm in Gorakhpur. And if you see at the right side of this picture, the name of the publishing house is also mentioned. Gita Press Gorakhpur. तो देवियों सजुनों, ये है इस picture की proper presentation. आपको दी हुई picture के अंदर क्या नजर आ रहा है, आपको वो explain करना है. अब यहाँ एक चीज़ और मैं आपनों को बता देना चाहता हूँ, कि picture presentation के अंदर, एक बात हमेशा याद रखिए, कि दो अलग-अलग व्यक्ति, अगर किसी picture को देख रहे हैं, तो हो सकता है वो व्यक्ति, उस picture के अलग-अलग elements को analyze कर रहे हो, जब classrooms में यह activities कराई जाती हैं, और अलग-अलग students को कहा जाता है, कि आप इन picture को present कीजिए, तो students की अपनी observation और analytical power को चेक किया जाता है, कि student उस picture में से क्या-क्या observe कर रहा है, student उस picture में से क्या-क्या observe कर रहा है, student अपने हिसाब से जो भी उस picture में observe कर रहा है बेटर है उसे better understand करके student उसे भली भाती समझाए यह तरीका होता है picture को present करने का यहापे कोई specific rule नहीं होता कि आपको बस exactly वही explain करना है जो एक predefined rule के according है नहीं यह आपकी अपनी personal observation है कि आप उस picture के अंदर क्या-क्या देख पा रहे है आप किसी picture के अंदर क्या-क्या देख पा रहे है अपनी understanding के हिसाब से, अपनी observation के हिसाब से, अपनी language ability के हिसाब से आप उस picture को explain कीजे corporate sector में, job environment में, picture presentations में एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि आपकी spoken English बहुत strong होनी चाहिए क्योंकि corporate sector spoken English के उपर बहुत focus करता है picture presentations देने की situation या किसी भी presentation को देने की situation job related ही आती है, task related ही आती है और इसके लिए English में fluent होना बहुत जादा जुरूरी है इसलिए picture presentation को भी perfectly capture करने के लिए English के उपर command होनी जुरूरी है और इसके लिए आपको उपने personal level पे काम करना हो डेवे से जुनो picture presentation एक ऐसी activity है organization में जो आपकी success को enhance कर सकती है आप किसी चीज़ को कितना systematically explain कर सकते हैं इसी के उपर depend करता है कि आप अपने higher executives अपने seniors के सामने अपनी बात को कितना perfect ही रख सकते हैं अगर life में presentation देने के मौके मिलते रहते हैं तो यकीन बानिये आपकी success बल रही है और आने वाले chances आने वाले समय में आपकी designation और salary भी बहुत तेजी के साथ बढ़ेगी इसलिए इस activity के उपर concentrate करना बहुत जादा ज़रूरी है तो देवियो सजरू आज के लिए बस इतना ही आशे करता हूँ मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा प्लीज सब्स्राइब करिए मेरे चैनल को E-Art, उश, पानिट्विन और वीटे कैम भीए और बेल आइकोन को प्रेस करिए ताकि मेरी हरने वीडियो की जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे बहुत बहुत धन्यवाद